गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज का FA3 का paper EVS का और हिंदी का है। तो पहले हम EVS को पढ़ेंगे। Tick the correct option. Clothes protect us from, जो कपड़े होते हैं वो किससे बचाते हैं हमें? डस्ट से, जर्म से या बोथ, दोनों से। वुलन क्लोथ की बस, वुलन क्लोथ हमें कैसे रखते हैं? कूल रखते हैं, वार्म रखते हैं या none. The person who treat us when we are sick, जब हम बीमार हो जाते हैं तो हम किसके पास जाते हैं? केमिस्ट के पास, डॉक्टर के पास या फार्मर के पास। ट्रीज आर द बिगेस्ट, इनमें से जो है वो क्या है सबसे बड़ा क्या है? फ्लावर है, स्टेम है इसका या प्लांट्स है। फिल इन द ब्लैंक्स, तो आपको ये मैंने हिंट बॉक्स दिया है, villages, silk worm, house boat, fruit. तो इसमें क्या करना है आपको, इनमें से चूज करके आंसर फिल करने हैं। और dash is a floating house, कौन सा है इनमें से फ्लोटिंग हाउस? तो आपको ये इनमें से चूज करके यहाँ लिखना है। Silk is obtained from, silk कहाँ से मिलती है हमें, आंसर लिखना है। और डैश हैज सीड्स इनसाइड, किसके अंदर सीड्स होती है। कच्चा हाउस मोस्टली फाउंड इन, कच्चा हाउस कहाँ मिलता है, कहाँ देखने को मिलता है हमें? तो इनमें से आपको चूज करके आंसर फिल करना है। Answer the following questions. Why do we wear woollen clothes? हम इन विंटर, विंटर में हम जब सर्दियाँ आती है तो हम विंटर में गर्म कपड़े क्यों पहनते हैं? तो उसका आंसर फिल करना है। Name any two temporary house, two temporary house के आपको नेम लिखने हैं। Name the person who stitch cloth for us, जो हमारे लिए कपड़े सिलता हो उसका नाम क्या है। अब है match the following, cotton, wool, coir, jute, silk worm, jute plant, husk of coconut plant, सिप सेक्स बैग्स। तो आपको इनको सही से सही मैच करना है। Name the places where the following plants grow, जहाँ पर ये प्लांट्स ग्रो होते हैं, यानी कि ये मैंगो ट्री है, ये कैक्टस है, ये है पाइन ट्री, ये है वाटर लिली। तो ये जहाँ जहाँ उगते हैं, ग्रो होते हैं यानी कि, तो आपको वहाँ का नेम लिखना है कि ये कहाँ कहाँ उगते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये वर्कशीट करनी है। नेक्स्ट है हिंदी का। सही उत्तर पर राइट का निशान लगाइए। दीनू स्वभाव से कैसा लड़का था, कैसा था? आलसी, घमंडी या दयालु? कुआं व तालाबों को पानी कैसा होता है? दूषित, स्वच्छ या रंगीन? कृष्णा नगर के किस नदी के तट पर बसा है? हुगली, गंगा नदी या नर्मदा नदी? ऊंट की ऊंचाई लगभग कितनी होती है? छह फुट, सात फुट या आठ नौ फुट? आठ नौ फुट या नौ दस फुट, ठीक है। तो आपको इसमें सही से सही आंसर पे टिक लगाना है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो हमें प्रतिदिन कितना पानी पीना चाहिए, कितना पानी पीना चाहिए वो आपको मेंशन करना है। यतीन ने अंग्रेज को क्यों पीटा? पानी को उबालना क्यों आवश्यक है? ऊँट क्या क्या खाता है? तो आपको इनका आंसर फिल करना है। ओके, नीचे लिखे शब्दों के लिंग बदलिए। तो आपको इनके लिंग बदलने हैं कि दादा का क्या होता है, रानी का, देवर का, धोबी, नौकरानी, बालिका, मुर्गा, भाई, हाथी, नारी, इनके आपको लिंग बदलने हैं। निम्न निम्न वाक्यों में वचन बदलकर वाक्यों को पुनः लिखिए। तो यहाँ पे वचन बदल कर लिखने हैं। तो ये है मेरे पास कई पुस्तकें हैं। तो इसमें जब अगर बहुवचन में लिखा है ये वाक्य तो आपको एक वचन में लिखना है, एक वचन में लिखा है तो बहुवचन में लिखना है। नीचे दिए गए सर्वनाम शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। जैसे मैं है, यह है, वह तुम, ये है सर्वनाम शब्द। इनसे बनने वाले वो वाक्य लिखोगे आप जिनमें इनका प्रयोग हो रहा हो। अब है नीचे लिखे शब्दों के वचन बदलिए। तो आपको इनके वचन बदलने, कपड़े का कपड़ा एक वचन है तो उसका बहुवचन क्या होगा, ऐसे आपको इनके वचन बदलने हैं। Okay, thank you.